हेलो बच्चों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। बच्चों, मैं ललिता मैम, कैसे हो आप सभी? बच्चों, आज हम पाठ पढ़ेंगे डर का सामना। तो बच्चों, आइए मुख्य बिंदु देखते हैं। केशव का डर। केशव ने बारिश के डर से अपने आप को कमरे में बंद कर लिया था। केशव एक दिन गड्ढे में गिर गया था। और मनोचिकित्सक कौन होते हैं? कल बच्चे हमने यहाँ तक पढ़ा था, आज हम आगे देखते हैं। उन्होंने कासवी को समझाया कि वे केशव को समय समय पर मनोचिकित्सक से मिलवाने लेकर जाती हैं। तो बच्चों, ये होते हैं मनोचिकित्सक जो मन से जुड़ी जितनी भी बीमारियाँ हैं उनका इलाज करते हैं। वह स्वयं भी मनोचिकित्सक के परामर्श के अनुसार केशव को अपने डर से लड़ने के लिए प्रेरित करती रहती हैं। एक बार केशव उनकी बातों पर विश्वास करने लगेगा तो अपने डर पर काबू भी पा लेगा, पर हाँ, इस कार्य में समय और मेहनत दोनों लगेंगे। तो बच्चे, अभी शब्दार्थ देखते हैं हम। सबसे पहला शब्दार्थ है मनोचिकित्सक। मनोचिकित्सक का अर्थ होता है मन से जुड़ी बीमारियों का इलाज करने वाला। दूसरा है हमारा परामर्श। परामर्श का अर्थ होता है बेटा सलाह। बच्चों, तीसरा शब्दार्थ है हमारा प्रेरित। प्रेरित का अर्थ होता है हौसला। तो बच्चों, यहाँ तक सबको समझ में आ गया, आगे पढ़ते हैं। उस दिन से केशव की माँ के साथ साथ कासवी भी खेल खेल में अपने मित्र को समझाने लगी। कासवी और केशव की माँ दोनों मिलकर केशव को अपने डर का सामना करने के लिए प्रेरित करने लगी। उन दोनों के प्रेम और विश्वास के कारण केशव ने भी अपने मन में ठान लिया कि वह अब बारिश से डरने की बजाय उसका सामना करने का प्रयास करेगा। कुछ दिनों बाद फिर से बारिश आई। तो बच्चों, फिर शब्दार्थ देखते हैं हम। प्रयास का अर्थ होता है प्रयत्न। तो आगे देखते हैं, ये देखिए बच्चे, वो किस तरह से बारिश में नहा रहे थे दोनों और बारिश का आनंद उठा रहे थे। एक दिन फिर दोबारा से बारिश हुई, फिर देखते हैं कि केशव ने क्या किया। इस बार केशव वहां से भागा नहीं, बल्कि उसने अपने हाथों से बारिश की बूंदों को छुआ। उसे यह एहसास बहुत ही लुभावना लगा। बारिश की ठंडी ठंडी बूंदें केशव को नई स्फूर्ति प्रदान कर रही थी। बारिश की ठंडी ठंडी बूंदें केशव को नई स्फूर्ति प्रदान कर रही थी। केशव के चेहरे पर आए भावों को देख कासवी उसे खुले आसमान के नीचे ले गई। पहले तो केशव हिचकिचाया। हिचकिचाया होता है किसी कार्य को करने में संकोच, पर फिर वह भी हाथ खोलकर बारिश का स्वागत करने लगा। कासवी के साथ मिलकर केशव भी बारिश के पानी में कूदने लगा। उनके ऐसा करने से छपाक की आवाज के साथ। तो बच्चों, पहले की तरह इसके भी शब्दार्थ देखते हैं।
स्फूर्ति स्फूर्ति कहते हैं बच्चों उत्तेजना को। जब हम किसी कार्य को करने के लिए उत्तेजित हो जाते हैं तो आज कौन उत्तेजित था? केशव, बारिश में नहाने के लिए। पानी के छींटे उड़ते छींटों के साथ, पानी के छींटे उड़ते छींटों के साथ वे दोनों भी खिलखिलाकर हँसते। उसके बाद कासवी ने केशव को कागज़ की नाव बनाकर दी। जब बारिश आती है तो बच्चों, बचपन में जो आप लोग अभी भी बनाते होंगे ना, कागज़ की नाव बना लेते हैं और उसको पानी में तैराते हैं। तो उन दोनों ने भी ऐसे ही किया। दोनों ने मिलकर पानी में अपनी अपनी नाव चलाई और नाव चलाने में केशव को बहुत मज़ा आया। जब बच्चे छोटे होते हैं तो बचपन में क्या करते हैं, पानी की नाव बनाते हैं और फिर उसको पानी में चलाते हैं। तो आप लोग भी ऐसे करते होंगे ना, उन दोनों ने भी ऐसे किया। दोनों ने मिलकर पानी में अपनी अपनी नाव चलाई। नाव चलाने में केशव को बहुत मज़ा आया। उसने कभी सोचा नहीं था कि बारिश इतना मज़ा दे सकती है। अब तक उसने अपने डर पर काबू पा लिया था। तो बच्चों, ये देखिए, ये केशव का डर था कि एक दिन वो गड्ढे में गिर गया था और ऊपर से बारिश हो गई थी और इसी स्थिति में केशव दो घंटे तक उसी गड्ढे में पड़ा रहा था, जिसके कारण केशव बारिश से डरने लग गया था। तो आगे देखते हैं बच्चों। वह बारिश में भीग रहा था कि तभी ज़ोर से बिजली चमकी और बादल गड़गड़ाने लगे। केशव एक बार फिर से घबरा गया। घबराहट के कारण उसने आँखें बंद कर ली, पर कासवी के कहने पर जब उसने आँखें खोली तो माँ को अपने सामने पाया। केशव झट से उनसे लिपट गया। तो बच्चों, जब कभी बचपन में डर लगता है तो आप लोग भी माँ से लिपट जाते हो ना? केशव ने भी ऐसे ही किया। उन्होंने उसे संभाला और बरामदे में बिठा दिया। वहाँ बैठकर तीनों शब्दार्थ देखते हैं बच्चे। सबसे पहला है घबराहट। घबराहट कहते हैं बच्चों बेचैनी को। अब आगे देखते हैं। एक बार फिर से बारिश का सामना करने लगा। वह बिजली की चमक और बादलों की गड़गड़ाहट को देखने व सुनने लगा। बिजली चमकने पर आसमान में रोशनी छा जाती थी। उस रोशनी में गिरती हुई बारिश ऐसे लगती थी जैसे कोई आसमान से मोती बिखेर रहा हो। केशव उन मोतियों को इकट्ठा करने के लिए एक बार फिर से बारिश में दौड़ा और बारिश का ऐसा सुहावना रूप देख केशव की माँ, केशव का मन रोमांचित हो उठा। वह झूम झूम कर नाच रहा था। उसे ऐसा करने में बहुत आनंद आ रहा था। तो बच्चों, एक बार फिर इसके शब्दार्थ देखते हैं। रोमांचित, जिसका अर्थ होता है खुश होना। केशव खुश होकर बारिश की बूंदों को मोतियों की तरह उड़ा रहा था।
आज तक केशव ने बारिश को केवल भय की नज़र से देखा था, पर आज सब बदल गया था। क्या बदल गया था? कि केशव का डर दूर हो गया था। उसका डर छूमंतर हो गया था। छूमंतर का अर्थ होता है गायब होना। केशव को इस प्रकार बारिश का आनंद लेते देख उसकी माँ की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। माँ बहुत खुश हुई उसको देख के और अपने दोस्त को प्रसन्न देख कासवी भी बहुत प्रसन्न हुई। तो बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको यह पाठ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। पहले की तरह मैं आपको एक अभ्यास पत्र दूँगी, उसमें जो भी अभ्यास कार्य दिया गया है उसको आप अभ्यास पत्र की सहायता से करेंगे और घर पर पाठ को पढ़िए। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें।